नमस्कार आप देख रहे हैं डेल 99 आपके साथ में हूँ प्रयांका हर्याना के मनुहलाल खटर ने दिया एक विवादित बयान और इस विवादित बयान का वीडियो काफी तेजी के साथ वाइरल क्या जो रहा है दरसल गुरवार को मनुहलाल खटर एक प्रोग्राम को संबोधित करने पहुँचे जहां उन्होंने रेप की घटनाओं पर ये बयान दिया उन्होंने साफतोर पर ये कहा कि रेप की घटनाएं सिर्फ और स्रिफ लड़कियों की वज़े से होती हैं उनका कहना था कि रेप की घटनाएं कोई नई नहीं हैं ये पहले भी हुआ करती थी आज भी होती हैं लेकिन सबसे बड़ी चिंदा ये है कि इन में 80-90 प्रतीशत केस ऐसे होते हैं जो की जानकारों के द्वारा किये जाते हैं साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि कुछ घटनाएं ऐसे भी होती हैं जिसमें कई लोग एक साथ काफी वक्त तक रहते हैं लेकिन अगर कोई छोटे सी गड़बडी हो जाये तो वो जाकर एफायार दर्च करा देते हैं कि इस इनसान ने मेरा रेप किया है आपको बता दें कि मनोहर लाल खटर का ये बयान काफी तेजी के साथ वाइरल हो रहा है इससे पहले भी मनोहर लाल खटर ने 2014 में एक विवादत बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि लड़कियों को रेप से बचने के लिए धंके कपड़े पहनने चाहिए आपको बता दें कि खबरों के मताबिक हर्याना में महिलाओं के प्रती अपराद काफी बढ़ गया है जहां पर रेप की घटनाए 47 प्रतीशत बढ़ चुकी है और इनी रेप की बढ़ती घटनाओं पर मनोहर लाल खटर का ये बयान आया और इसी के साथ बाकी खबरों के साथ जूड़े हैने के लिए सब्सक्राइब करें डेल 99